नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरे चानल में फिर से इवाग में हूँ आपकी वही अंजली कौन कहता है कि मेरे बिना वो खुश है जरा उनके सामने हमारा नाम तो लेकर देखो जी है आपने सही सुना हम आज के डिली राशी फलकी बात कर रहे हैं सिबसे पहले आज उनका बर्टे है या फिर मेरे जनवर्सरी है उनको मेरे तरफ से धेर सारे गुट विशिस तो चलिए शिरू करते हैं जिन्दगी में जीत और हार तो हमारी सोच बनाती है जो मान लेता है वो हार जाता है और जो ठान लेता है वो जीत जाता है आप भी ये ठान लीजिए कि आपको कुछ करकी दिखाना ही है कम से कम उन लोगों को दिखाओ जो आपका मज़ा को डाते हैं आगे बढ़ने वाला इंसान कभी किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता, जो दूसरों को नुकसान पहुंचाता है वे कभी आगे बढ़ी नहीं सकता जिन्दगी में जो खो गया उसके लिए रोया नहीं करते और जो पा लिया उसे कभी खोया नहीं करते उनके ही इतारे चमकती हैं जो मजबूरियों में रोया नहीं करते आप भी हाथ पर हाथ धर कर मत बैठे रहीएगा ये जिन्दगी है जनाब जो कभी रुकती नहीं हमेशा चलती है आज अगर दुख है तो कल सुख भी जरूर होगा मन में जो है साफ साफ कहें दिना चाहिए क्योंकि सच बोलने से फैसले होते हैं और जूट बोलने से फासले होते हैं तो चलिए अब जान लेते हैं आज की डेली राशी फल की बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दू कि आज आपके लिए शुब रंग रहने वाला है नीला याने की ब्ल्यू और शुब अंक रहने वाला है साथ आज जो है आपको अपने काम पर बहुत ज़ादा फोकस करने की जरूरत पड़ सकती है कुछ मसले ऐसे भी हो सकती हैं जो केवल आप ही सुलजा सकते हैं और कोई नहीं सुलजा सकता अपने एगो और अपने मत भीदो को दूर रग कर अपने काम को प्रात्मिक्ता सबसे पहले दीजेगा आज कई लोग फैसला लेने के मामलों में आप पर निर्भर भी रह सकते हैं ये तो अच्छी बात है आपके लिए आपके रिष्टे आज आपके कुछ शिबातों से प्रभावित हो सकते हैं इसलिए आपको अपनी बोल चाल में थोड़ा सावधानी बटनी होगी अपनी लोगों के साथ अपनी बाचित खुले दिल और दिमाग से करें अपनी जो चीजें हैं उनको खुल कर बताईए कि आप क्या चाहते हैं आज जो हैं चंद्रमा का संचरण और राशी स्वामी मंगल की लाग भाव में स्थिती बहुत ही उत्तम ग्रह स्थिती बना रही है जादतर जो ग्रह हैं आपको बहुत कुछ बहतर दिने की कोशिश कर रहे हैं और ये सब चीजें किसी भी तरह से आपको मिल सकती हैं इसलिए समय का भरपूर फाइदा उठाई सदो प्यों करें तो आप के लिए बहुत बढ़िया होगा राशी में स्थित चंद्रमा कभी कभी भावो का मनहस्तिती बनाएगा आज के दिन जिसकी वज़े से कोई फैसला डावा डोल भी हो सकता है अलस से भी हो सकता है जिसकी वज़े से कोई काम भी आपका टाल सकते हैं इन सबी बातों का आपको ध्यान रखता ही होगा आज स्टूडेंस के लिए जो समय है वो थोड़ा मिला जुला कहा जा सकता है आज का दिन जो है आपकी कुशलता और योग्यता के परदर्शन के लिए भी हर तरह से अनुकुल दिख रहा है ऐसे योग बने हुए है आपको अपने सहयोगियों से तारीफ मिल सकती है और हाँ आप क्यूंकि है ही हकदारिशी के आपके कुश योजनाओं को लोग सरहा सकते हैं आपके लिए समय जो आज का है अपनी नीजी उनती और आर्थिक से द्रड़ता बाने का है यानि जो आप चाहते हैं वो आज से ही अपिसे शुरू करें तो निश्चे ही सबलता मिल सकती है आपको अपने लोगों को बहतर तरीके से संभालना होगा इसे आपके रिष्टों में जो हैं और भी ज़्यादा प्रगारता आने की संभावना दिख रही है आज कल आपका अपने खुद की उपर विशेश ध्यान देना आपकी व्यक्तित्व को निखा रहा है आज कल कुछ आपको अपने परस्नालिटी को निखाने के विए भर सकत प्रयास कर रहे हैं अपने looking अपने style को भी change कर रहे हैं सादे साद जो हैं आनिक शेत्रों में भी उन्तिक के लिए प्रयास रख है वक्त आपकी पक्ष में ही रहेगा आज की दिन आज आप अपनी प्रभाविशाली वानी द्वारा परिस्थितियों को जादा अपनी पक्षमे करने के लिए सफल रह सकते हैं याज आज आप अपनी मधुर वानी से अपने चीजों से जैसे आप दूसरों को बताते हैं उसे अब काफे लोगों को अपनी और आकरशित कर पाएंगे जिसे आपकी जो काम हैं वो जल्दी से बनते चले जाएंगे और लोग भी आपकी बात माल लेंगे कभी-कभी आपका अर्थेदिक स्वार्थी हो जाना मित्रों के साथ समन्द आज भी गार सकता है याद रखिए मित्र बारबा नहीं मिलते इसलिए आप स्वार्थी मत होईए उनसे दिल से रहिए दिल के साथ बाते करें आज किसे यात्रा या घोमने फिनने से बचना होगा कहें भी बाहर मत जाएं खास कर बोड़े और बच्चे मत जाएंगे तो बहदर होगा खास लोगों से मुलाकात हो सकती है या फिर किसी पुराने दोस्त का आज फोन भी आ सकता है जिसकी वज़े सोहें आज का जो दिन है आपके लिए यादगार साबित हो सकता है तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लब लाइफ के बारे में पते-पतनी के आप से समंदों में आज मधूर्टा दिख रही है फिजूल के प्रेम समंदों में अपना समय बरबात ना करें यानि कि अगर आप सीरियस हैं तभी आप इस रिष्टिय को आगे बढ़ाए पर ऐसे फ्लाटिंग करने से कोई भी खास फाइदा नहीं देखने को बिलेगा उल्टा समय की बरबाती होगी अपने प्रेमी को उन्हें विशेश महसूस करवाने के लिए उन्हें एक व्यक्तिगत नोट लिखे यानि कि आप सोचल साइट के द्वारा भी उन्हें एसमेसेंज कर सकते हैं या फिर आप लैटव भेज सकते हैं आज पती पतनी के सबंद सोहार्द पूरण भी रहेंगे घर में महमान का आगवन वातावरण को मनुरंजन बना सकता है या फिर कोई खुशी की ऐसी खबर मिल सकती है जिसे वातावरण में खुशाली चा जाए यसे मांगली का कारी समंदी यूजना भी बन सकती है आज अपने अहंकार को अलग रखीगा क्योंकि ये आपके रिष्टे के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है ये जाए अहंकार होगा रिष्टे में वहां कभी में रिष्टा ठहर नहीं सकता इसलिए रिष्टे को संचुई रखीए जैसे माला में मोती होते हैं बढ़ते हैं आगे हम करियर और बिजनस की दरब तो आज करियर और बिजनस कहता है कि नौकरी बेशा व्यक्ति अपनी जॉब बदलने के लिए कोशिश ना करें क्योंकि जहाँ भी जाएंगे परिस्थितिया नहीं बदल सकती हैं इसलिए प्रेजन टाइम में जो चल रहा है उसी पर कारे करें जहाँ पर आवे जॉब कर रहे हैं किसे बाहरी व्यक्ति का हस्ताक शेप ना होने दे अगर कोई बाहरी व्यक्ति हस्ताक शेप करता है तो इससे आपको ही नुकसान हो सकता है या फिर आपसे बॉस में नराज हो सकते है आपको काम पर बहुत ही जाड़ा ध्यान देना है क्योंकि आपकी टीम को आपकी आसपास रहना बेहत पसंद है अपना कम्यूनिकेशन बहुत ही स्वश्च रखे, साफ रखे जिसे दूसरों को समझने में असानी हो सकती है कारेसल से भेजे गए माल की किसी वज़े से वापसी भी हो सकती है किसी वज़े से कोई नुकसान छोटा मोटा आपको उठाना पड़ सकता है आपको हर चीज का ध्यान रखता होगा अपनी कस्टमर की थिंकिंग का, कस्टमर की दिमान का अच्छे से ख्याल रखे तो better result आपको बिजनस में देखनी को बिल सकते हैं अगर आप ऐसा करते हैं, तो आप से बहुत से जुड़, लोग जो हैं वो जुड़ सकते हैं कस्टमर नएब बन सकते हैं नौकरे बेशे व्यक्ति भी धान लखे कि कोई भी ऐसा काम मत कीजेगा जिससे आपको बोस की नराजगे सहनी पड़े इस डेव बोस को कुछ करने के लिए वही काम करें जैसा कि उन्होंने बोला है आपको आपके जुए बारिक विचार है उनको आपके भागी दरद्वारा अप्रूव किया जा सकता है फाइनाशल मामलों में आप काफी समयदारी से काम लेंगे आज आप काफी हद तक सेविंग्स कर पाएंगे चाहे वो जौब कर रहे हैं चाहे वो बिजनसमैन है काफी हद तक सेविंग्स होगी जिसे आने वाले दूनों में आप लोगों को जो है बहुत ही फाइदा देखने को मिल सकता है तो जलिए अब बढ़ते हैं आगे स्वास्ते की तरफ आज जो हैं आप में से काफी हद लोगों का जो स्वास्ते है वो पैटर और ठीक रहेगा थोड़ी आलस की स्थिती बनी हुई हैं ऐसे सितारे कह रहे हैं और आराम जादा करने का मन भी हो सकता है लेकिन जादा आलस शरीर के लिए बिलकुल भी ठीक नहीं है दान से रेलेटीर समस्याओं का इलाज आज आज आप करवा सकते हैं जिस मिमारी से आप पहले से परिशान थे वहिया जो मौसम की बगलाव की वज़ा से भी सिर में भारीपन हो सकता है वैसे तो स्वास्त ठीक है चिंता ना करें शरीर में गर्मी हो सकती है जिसके वज़ों सो है आप बहुत ही अजीव सा महसूस कर सकते हैं इसलिए आपको ठंडी चीजों पर भी थोड़ा जोर देना चाहिए टकने की मोच उत्पादक्ता को प्रभावित कर सकती है आप में से कुछ लोगों को जोरों का दर्द भी आज हो सकता है इस बात का आपको विशेश रूप से ध्यान लगना होगा तो चलिए बात करते हैं आज के उपाय के बारे में आज आप के लिए भी शेश रूप आए तो सबसे पहले ये रहेगा कि आज आपको गाइतरे मंत्रे या फिर महामरितुजे मंत्र का जाप अवश्य ही करना चाहिए और साथ यसाथ में अगर आप हल्दी और चंदन का तिलग आपने ईष्ट देव जिसको भी आप मानते हैं उसको लगाते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा साथ यसाथ में अगर आप दान कुन्य करना चाहते हैं तो गुप्त रूप से दान कीजिए मैं हमेशा से हर बार ही कहती हूँ कि दान गुप्त करें और हाँ अगर आप दान अन कादा करते हैं तो बहुत अच्छा होगा तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लेगी हो तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चाल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलीगा धन्यवाद